वो है वेलो वरीवन दिस यो गेश वल्कम बैक तो दी चैनल तो टुड़ेश बीड़ेन्ट में इंटर्वीए एड च्पिरियंस अड्सीयो टाइब टिक है तो टुड़ेश्बी मेरा इंटर्फीर लग चुका है जिवाल नो डाट कि मैं लिंग्डीन वगर एंपोच्ट किय थे और सब में किस टाइब कोश्चन से किस टिफिकल्टी लेवल के प्रॉब्लम से वो से हम लोग डिसकस करेंगे तो वीडियो में बैंदेरों पर यह लास्ट तक और वीडियो मजा आएगा देखकर तो सस्क्राइब कर देना विकॉस स्क्रिप्शन बहुत जरूरी है हमें ग इंटर्शिप कर रहा था जिवो टैप में एड आई वाज़ लुकिंग फॉर दाट ऑपरचिनिटी सो अभी कुछ सायद ओपनिंग निकली थी सो सैलेस रिफर्ड मी और आई गॉर्ट टेश्ट लिंग फॉर्ट इंटर्शिप टीक है सो टेश्ट मुझे मिल गया था तो ट अगर तुम लोग बेसिक्स अब डिये से करके रहे हो तुमें जेनरल नॉलेज अगर है वह तुम लोग कुछ नगुछ कोशन्स प्रैक्टिस करके हो मॉडरेट लेवल का तो यूए इसली क्रैक्ट ऑनलाइन को ऑनलाइन टेस्ट राइट तो वह तुम्हारा क्रैक्ट हो जागा आराम से राइट सो एराउंड फिर उसके बाद ही मेरे को फिर कॉल आया कि मेरा एक यार फर्स्ट इंटर्वू स्केडूल हो गया ठीक है मैं पूछेंगे तो मैं पूछी लिया था किस टॉपिक में पूछा जाएगा तो शी टोल डैट इस विल बी रिलेटेट प्रॉल्म सॉल्विंग डेटा सब्सक्राइब कर लेते हैं तो मैं रिवीजन करने लगा अब इंटर्वीज होने वाला था अप्रॉक्स मतलब गया आज पास था इंटर्वीव तो मैं तो रेडी हो गया तो फर्स टेक्निकल इंटर्वीव और वन आर फिफ्टीन मिनट्स यार ऐसा कुछ चला था एंड शी आग्स मी अराउंड टू कोडिंग कोश्चंस सम्दी सम्प्रोजेक्स रिलेटेट कोश्चंस तो पहले स्टार्ट प्रोजेक्ट से ही स्टार्ट हुआ उन्होंने मेरा बोला कि यार कोई भी एक तुम प्रोजेक्ट को एक्स्प्लेट करो और उस पर कुछ-कुछ चोटे-मोटे क्रॉस कोश्चंस पूछे गये थे आयांसर अल्दी कोश्चंस इट वाउंड फिप्टीन मिनट्स फंदरमें आफ्टर गिविंग इंटर्विव इस अजिस फ्लेवल प्रोजेक्ट कोश्चंस पूछ लिए गये थे तो पहला प्रोजेक्ट कर बना दिया था वर्किंग सल्यूशन पर दिया था पूरा करेंगे था इसाम उप्टीमल सल्यूशन और जैसे कि टाइम जादा नहीं बच प था था थोड़ा सूदो को लिखकर दिखा दिया था मैं राइट फूल कोड ने लिख पाए फूस टाइम नहीं बचा था तो यह आई वाइवाज आई वस एवल तो क्लियर दाट राउन आई गाट दा मेल एव सेलेक्ट इवर नेक्स टेक्निकल राउन आएम गोईं तो गी सब्सक्राइब नहीं लग रहा है तो कोई बचैस इस में अप्लाइ कर सकते है यह जर। सब्सक्राइब पहुत आपकर मिलेंगे मेडल वगर मिलेगा टॉप 100 बचाइस मिलेंगे अ टॉप 500 इंट नूब फ्रकाइस मिलेंगे top female coders, second best female coders इन बंदों को भी prizes मिल रहे होंगे और जैसे कि मैं बोला I am going to give away 25 Code Chef Snackdown T-shirt to my subscribers तो यहां basically क्या scene हो रहा है You have to register through my link which is given in the description और तुम लोग को यार जो पहला round है पहला online coding round online qualifier round जो है उसमें तुम्हें at least एक problem मराना होगा और जो 25 बंदे रहेंगे जो मेरे link से register कर रहे होंगे उनको मिल रहा होगा Code Chef का Snackdown T-shirt on my behalf from Code Chef ठीक है तो यह था message and you can go and check out the website snackdown.cordchef.com यहां तुम्हें सारे information तुम्हें मिल जाएगा Code Chef Snackdown के बारे में and yeah this is everything now I think you have understood everything let's go on to the video तो next technical round start होता है उसमें भी मुझे HR से information मिला कि यह भी तुम्हारा problem solving round होने वाला है DSA के पूछा जाएगा कुछ okay so I was okay यार मैं सोचा है कि हैसल सही है कि DSA पूछा जा रहा है project पूछा जा रहा है project पूछा तो बताई देता हूँ मैं so yeah again this interview started this was around one hour एक गंडेगा था and starting again he asked me some projects related questions तो basically मेरा जो previous internship था उससे कुछ questions पूछे गए थे जो मैं जिस चीज टास्क में काम किया था वो सब के बारे पूछा गया कि कैसे कैसे मैं क्या किया क्या नहीं किया और थोड़े बहुत cross questions पूछे गए थे so I will highly recommend you all कि तुम लोगर कुछ internship कियो कुछ projects कियो तो थोड़ा बहुत देख कर रखना because cross questions पूछे जाते हैं वो सब topics से और मतलब तुम जो बनाए हो तुमे वो knowledge या कि नहीं अगर तुम खुद बनाए होगे तो तुम अटक जाओगे सिंपल सिंपल cross questions भी तुम नहीं बोल पाओग तो वो सब cross questions के बारे में मतलब सोच कर रखना ठीक है so again he started with the DSA part तो दो questions पूछे गए थे both questions were around medium level hard level कर नहीं था both questions were around medium level तो पहला question जो तुमारा था that was related to arrays तुमारा shorting वीदा उसमें और तुमारा binary research भी था ठीक है तो three concepts लगे थे array, shorting and binary थे सब कुछ से उसमें था पहला question में and I was able to explain the logic और optimus solution में code गरे के भी दिखा दिया था तो तुमारा सोच रहो कि मैं question exactly क्यों नहीं बता रहो because I think it's against the terms and conditions something like that so I'm not saying you the exact question right so that's why I'm explaining you the type of question difficulty level और कुछ topic से पूछे गया थे the second question was again from the arrays and basically string sorry array ने string था ठीक है तो second question was related to string और उसमें कुछ changes वगरा करना था तो वो भी medium level का problem था वो भी मेरा हो गया ठीक है so yeah this was the second round of interview और ये भी complete होने के बाद मैं confident था कि हो जाएगा because सारे questions का मैं मतब सभी सा answer दे दिया और दोनों code कहीं मैं working solution में दिखा दिया था करके तो I was confident कि हाँ मैं रहो जाएगा so again I got the call from the HR that a third round is been scheduled और वो एक managerial round था so त्यार managerial round दो लोग समझ रहे हैं हमाबास situation based question पूछे जाते हैं और तुम्हें सबका answers देना होता है तो यह उसके लिए थोड़ा बद प्रिपेर नहीं था पर फिर यह थोड़ा बद देख लिया था and again managerial round was around 45 minutes का हुआ starting के question सोड़े बहुत मेरे बारे पूछे का कि तुम क्या हो क्या नहीं हो कि कैसे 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 तुम्हारा यह वह है तुम मेरे बारे में सब कुछा गया था फिर कुछ situation based question पूछे जा रहे था लाइक कि अगर तुम्हारा बिसिकली बोल सकते हैं कि अगर तुम्हारे deadline दिया हुआ है और उस समय तुम्हें एक task भी complete करना है तुम्हारे company में और तुम्हें एक exam भी देना है तुम कैसे उस situation को handle करो सो like this some situation based question वे देर तुम्हें इंटरेम मेरे सब्सक्राइब सकते हो some situation based question और तुम्हें पता चल जागा कैसे कैसे question आते हैं ठीक है so this was asked and again उसमें भी एक coding question कूछ लिया गया था so he told that कि as it is the manager and I am not going to tell you have to write a working solution just explain me the logic so he asked me one problem again that problem was related to binary tree plus DP तुम्हें लोग या कोई standard problem ही था मुप देखावा था मेरा so binary tree plus DP and he asked that question and I was easily able to explain the logic so yeah like this manager and also ended और फिर यहां भी मैं थोड़ा बहुत confident था because almost सारे answer मैं बता दिया so I thought कि हो जाना चाहिए and the next day I got the mail that I have I am selected for the internship at zero tap so it's a six month internship right तो बस वही चल रहा है अभी तुम्हें लोग देख रहा है थोड़ा बहुत में YouTube में थोड़ा less active हूँ because अभी स्टार्ट हुआ है थोड़ा बहुत pressure है मेरे उपर मतलब काम सीख रहा हूँ आस्ते तो फिर इवा comfortable हो जाओंगा फिर YouTube भी अच्छे से चलते रहेगा ठीक है तो चापनी लेने का यार बहुत सारे videos आए वे हैं already डले वे हैं तुम लोग सब कुछ एक्सप्लोर कर सकते हो ठीक है और एक बात कि यार यह मैं सोचना किसी जो मैं भी कुछन तुम लोगो जो स्वाल्फ कर रहाता हूं सिर्फ वो करने से हो जाएगा I am preparing those questions because तुमारे problem solving skills अच्छे हो जाए राइट it's not that किसी वुसी में से question नहींगे because जो चार question मेरे से पूछे गए technical round 1 and technical round 2 में all 4 question was not known to me मैं देखा ही ने ता 4 question टीक है वो managerial वाला दिखावा था मेरा तो मैं frankly बोल रहा हूं because my problem solving skills was good क्यों because यह मैं सोच के नहीं चल रहा हूं कि जो limited 450 question में वही करूंगा मेरा हो जाएगा it's not तुम्हे problem solving skills को develop करना तुम कहीं से भी करो वहां से भी करो कहीं से तुम्हारे road में आप जाए सब हो सकते एक path हो सकते तुम शीट को follow कर सकते और problem solving skills को develop कर सकते हो ठीक है so yeah that's it about the interview experience और आगे देखो कुछ ना कुछ वीडियो आते रहेंगे so I think तुम लोग मज़ा आया होगा मेरे interview experience के बारे में जानके तो मैं यहीं बोलूँगा यार problem solving skills के उपर तुम लोग काम करो number of questions के उपर मत दो सोचो कि यार इतने questions ने इसे करना है और मेरा काम हो जाएगा it's not ठीक है problem solving skills develop करो तो आगे और वीडियो जाते रहेंगे कैसे कैसे क्या क्या करना है क्या नहीं करना है लिखोगे तो मुझे भी खुशी होगी जानके हाँ तुम्हें यही है सब कुछ ठीक है तो और चैनल में नहीं हो तो या प्ली subscribe कर देना जिससे हमारे subscribers बड़े हमारे growth अच्छा हो और अच्छे अच्छे contents में लाते रहोंगा चैनल में ठीक है तो चाप लेने का बात नहीं है content आते रहेगा ओके तो या चलो मिलते हैं किसी next video तक के लिए बबाए